कैसे हैं अभी इस वीडियो में हम दो सौ बारह में बारह का डिवाइड kaise kareं या इसको हम ऐसे भिन्न के रूप में लिख सकते हैं। बिल्कुल आसान है। किसका डिवाइड करना है? बारह का। किसमें? दो सौ बारह। बारह का डिवाइड हम कब कर पाते हैं? जब दिया गया संख्या इससे बड़ा हो। देखिए डिवाइड की शुरुआत कैसे करनी है बहुत इंपॉर्टेंट है। YouTube पर Surendra Khilery अभी सर्च करो। दो अंक की संख्या दो अंक के साथ तुलना कर लो। क्या ये बारह से बड़ा है? यस। अब हम बारह को एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि इक्कीस से बढ़ाना है? बारह को हमने एक से गुणा किया, कितना आ गया? बारह। बारह को हमने दो से गुणा किया, कितना आ गया? चौबीस। इक्कीस से बड़ा है लेकिन एक बार लेते हैं तो कितना आ रहा है? बारह। उसके बाद हमने इसको घटाना होता है, सब्सट्रैक्ट करना होता है, कितना आ गया? नौ। और ऊपर से हमने एक अंक को यहाँ नीचे ले आना है। अब बारह को जैसे हम आठ से गुणा करते हैं, बारह को जैसे हम सात से गुणा करते हैं, सात कितना आता है? चौरासी। तो भाग गया सात बार, कितना आ गया? चौरासी। फिर हमने इसको माइनस किया, माइनस करने पर कितना आ रहा है आपका? आठ। अब आगे डिवाइड करने के लिए क्या करेंगे? तो आप में से एक student की आवाज़ आ रही है कि सर पॉइंट लेते हैं, इसके साथ जीरो लिख देते हैं, ठीक है। फिर हम बारह को छः से गुणा करते हैं, कितना आ गया? छः दो बारह, एक कैरी चला गया, छः एक सात बहत्तर। फिर हमने माइनस किया, कितना आ गया? आठ। पॉइंट लगा रखा, जीरो आ गया। फिर छः बार, समझ गए क्या समझे कि इस प्रकार से अब आपका रिपीट होता रहेगा। ध्यान क्या रखना है, पॉइंट केवल एक बार ही लगाना होता है। पॉइंट लगाने के बाद घटाते जो संख्या आएगी उसके साथ हमें जीरो लिखते जाना है, ठीक है। फिर हो गया छः बार, फिर कितना आ गया? बहत्तर। फिर माइनस किया, आठ आ गया, पॉइंट लगा रखा, जीरो आ गया। ये ऐसे चलता रहेगा। ये आपका क्या है? भागफल। इसके बराबर हम अपना क्या लिखते हैं? भागफल लिखते हैं। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। यदि ये आपका क्या है, पाँच से बड़ा है, तो आगे में हम क्या कर सकते हैं? प्लस वन करके लिख सकते हैं। धन्यवाद।